नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपको स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ FEDERAL BANK के बारे में, क्योंकि मैं दो दिन पहले FEDERAL BANK के ऊपर एक वीडियो बना दिया था, मतलब वीडियो बनाया था। उसके ऊपर मैं बता रहा था कि इन इंडिया के सबसे बड़ा इन्वेस्टर राकेश झुनझुनवाला जी उस कंपनी के ऊपर एक अच्छा खासा बाइंग मतलब स्टेक खरीदारी करके रखे हैं। उसके पीछे जो रीज़न था वो रीज़न किसी को पता नहीं था, मगर आज मैं उस रीज़न का खुलासा करूंगा। उस रीज़न का कारण जो है वो कारण अभी आपको मैं डिस्कस करूंगा। बहुत बड़ा ब्रेकिंग न्यूज है, जितने सारे FEDERAL BANK के ऊपर इन्वेस्टर है उसको तो लॉटरी लगने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा देखना, बहुत कुछ डेटा यहाँ पे मैं दिखाने वाला हूँ। और आप स्टॉक में निवेश करके रखें तो आपके लिए क्या राय होने वाला है उसके ऊपर जरूर बात करूंगा। तो वीडियो को अंत तक देखना। और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको बहुत सारे डेटा हमेशा डेली बेसिस बहुत सारे वीडियोस मिलेंगे और आपको अपडेट रखने के लिए हमेशा स्टॉक मार्केट के बारे में जानकारी पा, पाने के लिए इस चैनल में जरूर सब्सक्राइब करके रखिए। और आपने अभी तक डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया हो और डेली बेसिस काम करना चाहते हैं तो नीचे सारे के सारे लिंक आपको मिल जाएगा, उस लिंक में जाकर आप ज्वाइन हो सकते हैं। तो चलो फटाफट देख लेते हैं आज का कौन सा न्यूज है जिसके लिए FEDERAL BANK एक ज़बरदस्त उछाल देखने को मिला। और तो सबसे पहले मैं चार्ट पैटर्न के ऊपर आ चुका हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं FEDERAL BANK के बारे में बात करूंगा। एक दोस्त ने मुझे कमेंट किया था और एक सर ने एक्चुअली सर ने कमेंट किया था कि सर मेरे एक इस इस कंपनी के ऊपर मैं एक कॉल बाय करके रखा हूँ। देखिए मैं इंटरडे के लिए कोई भी रिकमेंडेशन नहीं करता हूँ, फिर भी इंटरडे के लिए आपको कॉल चाहिए, इंटरडे में आप काम कर करना चाहते हैं तो नीचे लिंक दिया गया वहाँ से जाकर ज्वाइन हो सकते हैं। फिर भी मैं उसको बताया था कि अगर मार्केट बुल रन में हो तो इस कंपनी में फ़ायदा जरूर मिलेगा। आशा करता हूँ उसका उन्होंने जो ऑप्शन खरीद के रखा था उसको अच्छा खासा फ़ायदा मिला, क्योंकि आज वो पाँच रुपया हाई करके आया था, उन्होंने बाई किया था मोटा मोटी दो रुपये के अंदर, इस इस कुछ प्राइस रेंज में उन्होंने बाई किया था। देखिए वो तो इंटरडे लेवल का बात हो गया, इंटरडे लेवल में यहाँ पे मैं बात नहीं करता हूँ, मैं आपको लॉन्ग टर्म के लिए बात करता हूँ। तो लॉन्ग टर्म के लिए इस कंपनी के ऊपर क्या राय होने वाला है उसी के बारे में यहाँ पे डिटेल्स में बताने वाला हूँ। तो जितने सारे इन्वेस्टर हैं लॉन्ग टर्म के लिए, उसके लिए इस कंपनी के ऊपर एक खास एक ब्रेकिंग यहाँ पे न्यूज आ चुके हैं और बहुत बड़ा एक पॉजिटिविटी न्यूज़ है, क्योंकि इस तरीके से न्यूज अगर आपको मिलता है उसका फ़ायदा आप ही को मिलता मिलता रहेंगे। तो आज के दिन चार्ट पैटर्न देखेंगे तो दो परसेंट से भी ज़्यादा, करीबन ढाई परसेंट तक अपटर्न देखने को मिला था, क्योंकि पिछले दिनों का जो क्लोजिंग था वो 96.45 था और आज के दिन का जो हाई है, आज के दिन का जो हाई है आप देख सकते हैं 99.50। तो थोड़ा सा यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग हुआ है, तो अभी भी फिलहाल अप टेन लेवल में ही है। इसके पीछे रीज़न क्या है, उस रीज़न को अभी आपको मैं दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले कंपनी के बारे में एक डिटेल्स आपको यहाँ पे दिखा दूँ।
FEDERAL BANK आप सभी जानते हैं एक प्राइवेट बैंकिंग है, जिस तरीके से H D F C, I C I C I, Kotak, Axis इस तरीके से बैंक है, उसी तरीके से FEDERAL BANK भी एक प्राइवेट बैंक है। एक छोटा कंपनी है ज़रूर, मगर कंपनी बहुत पोटेंशियल रखते हैं फ्यूचर के लिए, क्योंकि इसका मैक्सिमम चार्ट पैटर्न दिखा दूँ तो कंपनी देखिए स्ट्रगल जरूर कर रहा है मगर अप ट्रेंड में जा रहा है। इसका मतलब है कंपनी बहुत बहुत कोशिश कर रहा है खुद को आगे ले जाने के लिए। देखिए हर कोई कंपनी कोशिश करते हैं मगर फिर भी वो नाकाम रहते हैं, तो इस कंपनी भी स्ट्रगल कर रहे हैं बहुत आगे जाने के लिए, क्योंकि कंपनी का जो मेन यहाँ पे जो बात आपको दिखाने वाला हूँ वो है इसका सब्सिडरीज। इसका जो सब्सिडरीज है कौन है आप देख सकते हैं, फेडरल फाइनेंशियल सर्विसेज लिमिटेड। तो ये इस सब्सिडरीज को एक देख के रखना, कुछ बातें मैं यहाँ पे कहूँगा जो इस सब्सिडरीज से मिलते जुलते हैं। तो चलो उस बातें को पहले देख लेते हैं। तो यहाँ पे न्यूज़ के ऊपर आ चुका हूँ, आप देख सकते हैं the economic times के ऊपर आ चुका हूँ और न्यूज़ जो है वो एक्चुअली देखा जाए पिछले दिनों में ही आ चुके थे और उसी न्यूज़ के बारे में आज बात करूँगा। यहाँ पे देख सकते हैं FEDERAL BANK, जो FEDERAL BANK है और उन्होंने क्या किया है, to divest its stake in FEDFINA. तो FEDFINA क्या है, तो FEDFINA इसका एक सब्सिडरीज फ्रेंचाइज है, उसको अलग करने वाले है, उसको डाइवर्साइड करने वाले है। तो इसी का फ़ायदा आपको इस FEDERAL BANK के देखने को मिला। तो चलो डिटेल्स दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए private sector leader Federal Bank has decided to divest stake in wholly owned subsidiaries. यहाँ पे देखिए फीड बैंक फाइनेंशियल सर्विस, मतलब FEDERAL BANK का जो main subsidiaries bank subsidiary sector कौन है, वो है FEDFINA. तो FEDFINA इसका मेन सब्सिडरीज है, उसका पेरेंट भी कह सकते हैं। वो क्या करने वाले हैं, एक्चुअली देखा जाए FEDERAL BANK है एक बैंक, मतलब एक प्राइवेट बैंक, और फीड FEDFINA क्या है, एक मान के चलिए एक नॉन बैंकिंग सेक्टर है, मतलब एक एनबीएफसी है, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल सेक्टर है। तो एनबीएफसी जो है इस सेक्टर को FEDERAL BANK के साथ जुड़े हुए हैं, दोनों को अलग किया जाएगा, मतलब दोनों को अभी आ, अलग करके डीमर्जर करके मार्केट में लिस्टिंग करने के लिए ही फैसला किया गया है। और ये जो न्यूज़ है बहुत पॉजिटिव है। अगर फाइनेंस सेक्टर अलग हो जाता है और बैंकिंग सेक्टर अलग हो जाता है तो दोनों अच्छा खासा परफॉर्मेंस करेंगे। क्योंकि देखिए मान के चलिए आपका दो बिजनेस है, दो बिजनेस एक साथ आप पैसा एक जगह पे कैलकुलेट करेंगे तो आपको प्रॉब्लम होगा, क्योंकि एक बिजनेस से प्रॉफिट अच्छा आ रहा है और दूसरा बिजनेस से प्रॉफिट कम आ रहा है, तो आपको फुलफिल देखने को नहीं मिलेगा कौन सा बिजनेस से कितना प्रॉफिट आ रहा है। तो इसीलिए कंपनी ने डिसाइड किया दोनों को सेक्टर को अलग कर देंगे। अब देखिए the board of FEDFINA a non depositing taking of, यहाँ पे देखिए सिस्टमेटिकली important non banking financial company है। मैं पहले ही बता चुका हूँ एनबीएफसी है। हैज मंडे के दिन उन्होंने डिसाइड किया है कि इसको आईपीओ ले आएगा मार्केट में लॉन्च करने के लिए, मार्केट में लिस्टिंग करने के लिए। तो आपको एक नया आईपीओ देखने को मिल सकता है FEDERAL BANK की तरफ से, वो है FEDFINA। तो FEDFINA एक फाइनेंशियल सेक्टर है, वो भी एनबीएफसी है, तो इसके ऊपर आपको फोकस होना चाहिए। वो कंपनी भी ख़राब नहीं है। तो ये जो न्यूज़ है, इसी न्यूज़ के चलते है अच्छा खासा एक उछाल आपको देखने को मिला है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो सिक्योरिटी एक्सचेंज है, मतलब जो सेबी है, उसके पास सारे के सारे सब्जेक्ट अप्रूवल के लिए बताया गया है। अभी तक फाइल फाइल जमा नहीं किया गया है। फाइल जमा हो जाने के बाद ही आपको इस कंपनी का आईपीओ देखने को मिलेगा। तो आशा करता हूँ यहाँ पे सारे डिटेल्स आपको क्लियर हो चुके हैं। मैं फिर से एक बार आपको दोहराना चाहता हूँ, FEDERAL BANK का जो पेरेंट कंपनी है वो है FEDFINA। FEDFINA को अगर अलग कर देते हैं FEDERAL BANK से, तो इस FEDFINA को आईपीओ में मार्केट में लिस्टिंग करने के लिए आईपीओ ले लेके आएंगे। उसी के बारे में बात पिछले दिन में ऑलमोस्ट हो चुके हैं और सेबी के पास भी बात हो चुके हैं। किसी भी दिन इस आईपीओ के लिए फाइल जमा कर मतलब कर देंगे सेबी के पास। तो ये जो न्यूज़ है ऑब्वियसली पॉजिटिव है, तो इसी के लिए आज के दिन उछाल देखने को मिला। और मुझे लगता है इस तरीके से न्यूज़ आपको बहुत पॉजिटिव जरूर लगेगा, क्योंकि इस तरीके से न्यूज़ पॉजिटिविटी भी है। कंपनी अगर डीमर्जर कर देते हैं खुद का जो बिजनेस को, अगर मान के चलिए FEDFINA में उतना प्रॉफिट नहीं हो रहा है, तो इसको अलग कर देंगे तो FEDERAL BANK को तो अच्छा खासा फ़ायदा जरूर मिलेगा ही मिलेगा। तो जियो भी देखिए, रिलायंस के साथ जो जियो जुड़े हुए थे, जियो को भी मार्केट में लिस्टिंग करने के बात हो रहा है। क्यों बात हो रहा है? उसको उसको पता है जियो से जो रेवेन्यू जनरेट होता है वो टोटली रिलायंस के पास ही चले जाते हैं। हाँ, रिलायंस के साथ जुड़े हुए थे। और स्टॉक मार्केट में जितने सारे दोस्त निवेश करना चाहते हैं, जितने सारे इन्वेस्टर निवेश करना चाहते हैं, वो जियो में नहीं, नहीं निवेश कर सकते, क्योंकि जियो का कोई मार्केट में लिस्टिंग ही नहीं है। तो इसी तरीके से यहाँ पे FEDERAL BANK को अलग कर दिया जाएगा और FEDFINA को अलग कर दिया जाएगा, तो दोनों में ही निवेश करेगा और सबका पैसा किसके पास जाएगा? फेडरल FEDERAL BANK का जो मेन कंपनी है, मेन जो पेरेंट है, उसी के पास जाएगा। तो इस कंपनी में भी पैसा है, पैसा रहेगा। तो इसीलिए इस कंपनी के ऊपर आपको फोकस होना चाहिए। तो कंपनी के बारे में बात करूँ तो कंपनी के बारे में मैं पहले ही दिखा चुका हूँ, एक मिड कैप टाइप कंपनी आप बोल सकते हैं। कंपनी का पैरामीटर मुझे अच्छा लगा और एक चीज़ मुझे ऑब्वियसली यहाँ पे देखने को ना मिला, वो है कंपनी को कोई भी प्रमोटर नहीं है। और इस कंपनी के बहुत सारे कर्जा लेके बैठे हुए। देखिए, बैंकिंग सेक्टर तो कर्जा लेंगे ही, क्योंकि बैंकिंग को काम होते हैं दूसरों कंपनी को, सेक्टर को लोन देना, और लोन से जो इंटरेस्ट आते हैं उसी इंटरेस्ट के ऊपर कंपनी चल बैंक को चलाना। तो लोन तो लेंगे ही और कर्जा तो उसको लेना ही पड़ेगा। तो इस तरीके से कर्जा को आपको फोकस नहीं होना चाहिए, क्योंकि बैंकिंग सेक्टर में इस तरीके से कर्जा आपको देखने को मिलेगा ही। बाकी के सारे के पैरामीटर आपको देखना चाहिए।
तो उसके बारे में बात करूँ तो कंपनी का परफॉर्मेंस मुझे अच्छा खासा देखने को मिला। हर साल में कंपनी प्रॉफिट कर रहा है, यही बात आपको हमेशा देखना होता है। हर साल में कंपनी का प्रॉफिट ग्रोथ हो रहा है, साथ ही साथ कंपनी का सेल्स ग्रोथ भी देखेंगे तो सेल्स ग्रोथ भी एक पॉजिटिविटी में आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको रेवेन्यू देखिए कितना अच्छा खासा रेवेन्यू कंपनी जनरेट कर रहा है। हर साल में रेवेन्यू भी जनरेट हो रहा है और अच्छा खासा रेवेन्यू ग्रोथ हो रहा है। तो इसीलिए मैं इस कंपनी के ऊपर ज़रूर आपको एक पॉजिटिविटी देना चाहता हूँ। और कंपनी का सेल्स ग्रोथ देख भी देख लीजिए अच्छा खासा है और प्रॉफिट ग्रोथ भी अच्छा खासा है। रिटर्न ऑफ इक्विटी भी एक एवरेज लेवल में है, फिर भी ठीक ठाक है। कंपनी आपको किस तरीके से रिटर्न दिया, 10 साल में 10%, 5 साल में 6%, 3 साल में कोई भी रिटर्न आपको नहीं दिया, एक साल में 27%। तो एक छोटा मोटा रिटर्न आपको मिला, खराब नहीं है, फिर भी छोटा मोटा बैंक है, छोटा मोटा रिटर्न ही यहाँ पे दे चुके हैं आपको। साथ ही साथ कंपनी का और भी जो पैरामीटर है, कंपनी का जो कर्जा है, मैं उसके बारे में बात करूँ तो कंपनी ने बहुत ज़्यादा कर्जा लेके बैठे हुए हैं। ऑब्वियसली इस चीज़ को आपको अ, मतलब ऑब्वियसली दोहराना चाहता हूँ, इस इस सारे चीज़ को आपको देखना होता है क्योंकि इस टाइप को डेटा आपको हमेशा पैनिक सिचुएशन कर देते हैं, तो इसके ऊपर भी आपको फोकस होना चाहिए। तो कंपनी की जो हिस्सेदारी है आप देख सकते हैं, F I S, D I S और पब्लिक सारे के सारे अच्छा खासा माल होल्ड करके रखा, क्योंकि उसको पता है यहाँ पे कितना माल फ्यूचर में इस कंपनी कितना सस्टेनेबल हो सकते हैं। तो देखिए आप दिग्गज इन्वेस्टर राकेश झुनझुनवाला जी, इसके नाम मैं पहले दिन आपको दिखा चुका था, उन्होंने देखिए खुद इस कंपनी के ऊपर कितना अच्छा खासा माल खरीद के रखा है। देखिए कितना अच्छा खासा होल्डिंग उसके पास है। तो मैं सिर्फ एक बात आपको जरूर कहूँगा, इस कंपनी के ऊपर आप निवेश करके रखें तो आपको लॉन्ग टर्म के लिए सोचना चाहिए। कंपनी का परफॉर्मेंस खराब नहीं है, कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा खासा धीरे-धीरे हो रहा है। अगर इस कंपनी को डीमर्जर किया जाता है, इसका जो सब्सिडरीज, इसका जो मेन सब्सिडरीज है उसको फिडफिन को अगर डीमर्जर किया जाता है तो इस कंपनी के ऊपर और भी पॉजिटिविटी आने को देखने को मिल सकता है। तो आशा करता हूँ सारे के सारे इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिल चुका होगा। तो मेरे वीडियो आपको अच्छा लगते हैं और इन्फॉर्मेबल लगते हैं तो वीडियो को लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, और अभी तक डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया तो नीचे लिंक दिया गया है, वहाँ से जाकर ओपन करके काम भी कर सकते हैं। तो चलो मिलते हैं अगले स्टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।